लास्ट लेक्चर में हमने देखा था फिनोमिनोलॉजी के बारे में, अभी हम पढ़ेंगे Symbolic interactionism के बारे में, ठीक है। तो ये सारी Non Positivist methodologies के बीच में ही आती है, तो आप इनको इधर उधर यूज़ कर सकते हैं। इतना आपको एग्जॉस्टिव नहीं जानना, पर आपको कुछ कुछ इसका आइडिया होना चाहिए। मोस्टली जो एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं ना सवाल, उसमें कभी एक एस्पेक्ट को नहीं कवर किया जाता। जैसे कि मतलब आपको ये नहीं पूछा जाएगा कि फिनोमिनोलॉजी क्या है या फिर सिर्फ Symbolic interactionism, तो आपको दो तीन एक साथ दे दी जाएँगी और आपको पूछा जाएगा कि आप इनमें डिफरेंस भी कर सकते हैं और आप इन दोनों को अलग-अलग पैराग्राफ फॉर्म में भी लिख सकते हैं। तो अभी हम करते हैं, चलते हैं Symbolic interactionism. तो अब अगर मैं इसकी स्टार्टिंग बोलूँ तो इसकी स्टार्टिंग होती है हर्बर्ट ब्लूमर से। तो हर्बर्ट ब्लूमर, तो ये 1937 में इन्होंने ये टर्म कॉइन की थी। तो ये स्टूडेंट थे जी एच मीड के। तो बेसिकली जो सारी ये थ्योरी है ना, ये ओरिजिनेट होती है हर्बर्ट, अ, अ, जी एच मीड से ही, बट जो उनके स्टूडेंट थे उन्होंने इसको डेवलप किया था, ठीक है। तो दोस्तों इसमें जो मेन पायनियर है ना वो है शिकागो स्कूल, ठीक है। तो मैं इसको यहाँ पे एक बार, ठीक है। तो अब इसने, इसके मेन एलिमेंट्स क्या थे, इसने क्या किया, इसने ना जो सोशल और बायोलॉजिकल डिटर्मिनेशन थी, है ना, डिटर्मिनिज्म था, उसको इसने बिल्कुल, अ, रिजेक्ट कर दिया। जैसे कि मतलब ये क्या कहता है कि जैसे हमारे अराउंड एक सोशल रियलिटी है, ठीक है, हमें उस सोशल रियलिटी को जो हम क्रिएट करते हैं, कैसे क्रिएट करेंगे, मीनिंग से। और ये जो मीनिंग्स होंगे ना, ये तब हमारे बीच में इनकलकेट होंगे या अंडरस्टैंड होंगे जब हम इंटरेक्शन करेंगे, ठीक है। तो ये जो इंटरेक्शन है ये होंगी कैसे, है ना, ये ह्यूमन इंटरेक्शन है ना, ये गवर्न होंगी सिंबल्स और लैंग्वेज से। तो अब आपको, अ, एक तो ये जी एच मीड आ गया कि जी एच मीड के स्टूडेंट थे, इन्होंने ये टर्म कॉइन की थी। दो जो मेन वर्क है ना वो जी एच मीड का ही है, पर ये जो टर्म है जिसको कॉइन किया या फिर डेवलप किया, ये जो इस जो डिसिप्लिन को थोड़ा आगे फॉरवर्ड लेके गए हैं, वो हर्बर्ट ब्लूमर लेके गए हैं। तो अब एक ना और वर्क इंपॉर्टेंट आता है जॉर्ज सिमेल का वर्क। तो इन्होंने ना एक्शन इंटरेक्शन, इन्होंने फॉर्मल, वैसे ये और भी आगे गए हैं, आपको बता दूं तो फॉर्मल और इनफॉर्मल इंटरेक्शन का भी इन्होंने बताया है। तो इनका एक वर्क है एक्शन इंटरेक्शन सिस्टम में, तो यहाँ से भी ऐसा ही जो है ना Symbolic interactionism वो डेवलप हुआ है। और मीड का तो आपको पता ही है कि मीड एक इंटरप्रेटिविस्ट अप्रोच यूज़ की है उन्होंने, है ना। तो अब इसमें जो सेंट्रल थीसिस था जो इंटरप्रेटिविज्म में था वो यही था कि जो ह्यूमन बिहेवियर है ना उसको इंटरनल प्रोसेसेस गवर्न करते हैं, और ये जो इंटरनल प्रोसेसेस है ना, जब आप सोशल इंटरेक्शन करोगे ये इंटरनल प्रोसेसेस डायनामिक हैं और चेंज होते जाएँगे। अब आपको एक और थ्योरी के बारे में बता देता हूँ इसमें, इरविन गॉफमैन की डायमाटर्जिकल। ये क्या बोलते हैं कि ये जो वर्ल्ड है ना एक स्टेज है, इस स्टेज पे कुछ दर्शक हैं, कुछ एक्टर्स हैं। तो दर्शक जो हैं वो एक रोल देख रहे हैं, वो एक एक्टर को नहीं, वो एक रोल को देख रहे हैं। और जो ये एक्टर है ना, ये भी एक रोल को देख रहा है। तो जो भी रियलिटी होगा, जो भी हम काम कर रहे हैं, जो भी हम टास्क कर रहे हैं, वो डिफाइंड बाय this role होगा, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया था, ये जो थ्योरी है ना सिंबॉलिक इंटरेक्शनिज्म की, इसको यूज किया मेंटल असाइलम्स की थ्योरी में। तो हम लोग क्या कहेंगे, मतलब अगर आपको सवाल आएगा ना तो सबसे पहले आप बोलना कि देखिए ये स्टार्ट हुआ था, अ, जी एच मीड से, फिर डेवलप किया, कॉइन किया टर्म को हर्बर्ट ब्लूमर ने, उसके बाद इसकी मेन कुछ प्रेपोजिशंस दे देना कि ये क्या कहता है, फिर जॉर्ज सिमल का नाम एक्शन इंटरेक्शन में ले लेना, फिर उसके बाद थोड़ा सा इरविन गॉफमैन के बारे में लिख देना। अब हम आ गए हैं कि बिहेवियरिज्म, तो मतलब अब ये जो हर्बर्ट ब्लूमर की अप्रोच है ना, बिहेवियरिज्म और स्ट्रक्चरल फंक्शनलिज्म, ये क्या कहते हैं, मतलब ये जो, अ, अब सिंबॉलिक इंटरेक्शनिज्म हम किसके काउंटर में देखते हैं, ठीक है, ये एक काउंटर नैरेटिव है, किसके काउंटर नैरेटिव में देखते हैं, तो आपको पता लगेगा कि जो फंक्शनलिज्म होता था वो क्या मानता था, वो ना मतलब एक्सटर्नल स्टिमुलाई का इफेक्ट एक इंडिविजुअल का, इंडिविजुअल के ऊपर या फिर किसी नॉर्म्स और ट्रेडिशन का इंडिविजुअल के ऊपर इफेक्ट, उसको ज़्यादा इंपॉर्टेंस देता था। तो इन दिस प्रोसेस वो क्या करता था कि एक इंडिविजुअल जो अपने किसी भी इंटरेक्शन में मीनिंग है उसको कहीं ना कहीं ये क्या करता था, दरकिनार करता था। तो फंक्शनलिज्म के काउंटर नैरेटिव में क्या आया है, इंटरप्रेटिविज्म, जिसमें एक ब्रांच क्या है, सिंबॉलिक इंटरेक्शनिज्म। अब कुछ ना टेनेट्स हैं जो आपको याद करने हैं सिंबॉलिक इंटरेक्शनिज्म के। तो इसमें टेनेट्स में क्या आता है, जो एम कैरोन का, तो इन्होंने क्या कहा है, जो एम कैरोन ने कहा है कि जो ह्यूमन बींग्स है ना वो सोशल और थिंकिंग बींग्स हैं, मतलब रैशनैलिटी वाला प्रिंसिपल किया है इन्होंने, और ये अपने इन्वायरमेंट को परसीव कर सकते हैं, not objectively but based on their own behaviour, own attitude and values. और ये जो है ना, ये अप्रोच मोस्टली प्रेजेंट में है, क्योंकि आप देखो यहाँ पे फिनोमिना को कंसिडर किया जाता है, इंटरेक्शन को कंसिडर किया जाता है, तो पास्ट इंटरेक्शन को थोड़ी कंसिडर करेगा, ये प्रेजेंट में जीता है। और जो एक्सटर्नल स्टिमुलाई है ना उसके साथ एक एक्टिव इंटरफेस है इसका, और कहता है कि सोशलाइजेशन है ना उससे जो बंदे की इंटर, अ, इंटरेक्शन करने की पावर है वो डिराइव्ड है। लोगों के पास सिर्फ, अ, जनरल कैपेसिटी है थॉट के लिए, ठीक है, एक मतलब जैसे कोई बंदा बॉर्न हुआ है तो उसके पास एक जनरल कैपेसिटी है जो उसे एक थिंकिंग बीइंग बनाती है, बट इसको शेप किया दी जाती है और रिफाइन किया जाता है, और ये अर्ली चाइल्डहुड सोशलाइजेशन से स्टार्ट हो जाता है, और जब आप एडल्ट फेज में पहुँचते हैं तो इसको काफ़ी ज़्यादा रिफाइनमेंट मिल जाती है, ठीक है।
तो इस तरीके से जो सिंबॉलिक interactionism है ना, उसमें काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस ना सोशलाइजेशन का है, क्योंकि यही एक ऐसा डायनामिक प्रोसेस है जिसमें लोगों के पास एबिलिटी आएगी कि वो सोच सकते हैं, या फिर आप कहें कि मतलब एक तरीके से उनके पास एबिलिटी टू सर्वाइव आ जाती है और वो इंटरेक्शन कर सकते हैं। तो अब हर्बर्ट ब्लूमर है ना, उन्होंने डिफ्रेंशिएट किया है सिंबॉलिक और नॉन सिंबॉलिक interactionism का। तो जैसे आप देखें ना, मतलब अब जिसमें आप सोचेंगे, उन्होंने इसको सोचा क्या, मतलब डिपेंडिंग ऑन कि क्या आप सोच के कुछ एक्शन कर रहे हैं या फिर ना नहीं सोच रहे, तो उन्होंने ये सिंबॉलिक और नॉन सिंबॉलिक इंटरेक्शन को किया। जैसे कि अगर कोई एनिमल इंटरेक्ट कर रहा है तो वो क्या होगा, क्या वो सोच के कर रहा है? तो हम ये मान के चलते हैं कि एनिमेट जो होते हैं ना वो नहीं सोचते, तो फिर that's why वो जो थिंकिंग होती है वो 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 सिंबल वाली नहीं होगी, ठीक है। तो जो सिंबल्स होते हैं ना वो ह्यूमन बीइंग को डिफरेंट वेज में रिएक्ट करने का या एक्ट करने का मौका देते हैं। वर्ड्स क्या होते हैं? वर्ड्स होते हैं एक टाइप ऑफ सिंबल्स जो हम मतलब जैसे आप देखो ना, चेयर चेयर क्यों है? क्योंकि आपने बोला चेयर है। अगर किसी सोसाइटी में चेयर को टेबल बोलने लग जाए तो वो गलत थोड़ी होगा, क्योंकि उस सोसाइटी में ये माना जाएगा, है ना। तो अब रोल ऑफ सिंबल्स है ये तो वैसे मतलब बहुत ज़्यादा ना आपको सेल्फ पता ही लग जाएगा कि इसमें होता क्या है, कि कोई मटेरियल वर्ल्ड में जो भी ऑब्जेक्ट्स हैं उनको नेमिंग, कैटेगराइजिंग और रिमेंबर करने के लिए। फिर कोई इन्वायरमेंट है, आसपास का इन्वायरमेंट है, आपको किसी को दूसरे को समझाना है कि उस कमरे में क्या क्या पड़ा है, तो सिंबल्स आपको हेल्प करेंगे ना। अब फिर आपके पास कुछ एट हैंड कोई फिनोमिना है तो उसको समझने के लिए एक प्रॉब्लम स्टेटमेंट बनाने के लिए इसका रोल है। उसके बाद एक हेवन और हेल है, आप उसको किस तरीके से रिप्रेजेंट करते हो, तो ह्यूमन बीइंग ने ऐसे सिंबल्स दे रखे हैं कि दर्द, पेन, प्लेयर, तो इस तरीके से वो डिफ्रेंशिएट करते हैं। फिर एक ना पावर ऑफ इमेजिनेशन, जैसे कि आप अगर कहें कि एक्सटर्नल स्टिमुलाई के बेस के ऊपर ही ह्यूमन बीइंग अपना एक्शन इंटरेक्शन करता है, तो काफ़ी ज़्यादा ना वो एक ह्यूमन को पैसिव स्टेट में ले जाती है, जिसमें मतलब ह्यूमन बीइंग से एक रोबोट की तरह चल रहा है। इसमें क्या है, ह्यूमन बीइंग को केपेबल ऑफ इमेजिनेशन बोला गया है और मतलब काफ़ी एक्टिव रोल दिया गया है इंडिविजुअल को। अब ये जो मीनिंग और सिंबल होते हैं ना, ये ह्यूमन के सोशल एक्शन और इंटरेक्शन को एक कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स देते हैं। और ये जो कंसेप्ट है ना, ये आर्ली हॉर्स चाइल्ड, तो बेसिकली ना डेल्टा एयरलाइंस थी, वहाँ की जो एयर होस्टेस थी, ये देखते थे कि अब उनको सिखाया जाता है अपनी इमोशन को जॉब में यूज़ करना, कि जैसे आप कोई किसी को भी देखते हैं तो आप हंसें, आप स्माइल करके अपने कस्टमर्स को पेश आएँ। तो इन्होंने एक ना चीज़ बोली है, मैनेज्ड इमोशंस, मैनेज्ड इमोशंस।
तो ये इसकी एक एप्लीकेशन हो गई, ठीक है। एक हमने ऊपर भी एप्लीकेशन देखी थी ना, ड्रामेटर्जिकल थ्योरी थी, है ना, तो और एक वो असाइलम्स, मेंटल असाइलम्स में जो गॉफमैन जी ने लगाई थी, तो वो हमने अभी देखी थी। तो आर्ली हॉर्सचाइल्ड का हमने स्टडी देख ली, ठीक है। वैसे ये जो आर्ली हॉर्सचाइल्ड की स्टडी है ना, आप फेमिनिज्म में भी यूज़ कर सकते हैं। तो जो भी हम पढ़ रहे हैं उसको आप कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं, वो एक बेसिक कंसेप्ट बन जाएंगे उसके, ठीक है। तो ये हमने देख लिया था जॉर्ज हर्बर्ट मीड और सी एच कूले की लुकिंग ग्लास सेल्फ, ये पहले भी हम पढ़ चुके हैं। तो ये meaning attached, explaining social action in terms of the meaning that individuals give to them, तो ये सब हम कर चुके हैं। तो मीड ने आर्ग्यू किया था कि ह्यूमन इंटरेक्ट कैसे करेगा, सिंबल्स के थ्रू, और जो मोस्ट सिंबल्स हैं उसमें मतलब लैंग्वेज में रूटेड है। जैसे कि अब चेयर का एग्जांपल मैंने पहले ही आपको दे दिया था। तो अब आ गए, हम्म, अब हम जो काफ़ी बार ना सोसाइटी में हम कुछ चीज़ों को बिल्कुल बायोलॉजिकल ले जाते हैं, बट हालांकि वो एक सोशल कंस्ट्रक्शन होते हैं। जैसे एक एग्जांपल लेते हैं, जेंडर, इनका कोई बायोलॉजिकल बेस नहीं है। मतलब आजकल आप देखो ना, L G B T Q community आ गई है, या फिर मतलब ट्रांस वुमेन, ट्रांस सेक्स, जो भी है, चलो you can have many names for that. तो कोई बायोलॉजिकल बेस नहीं है, वो एक सोशल कंस्ट्रक्शन है कि आप, अ, कि आप मतलब किसी को उसकी बायोलॉजिकल करैक्टरिस्टिक्स से नहीं, उसकी नेचर से डिफाइन कर रहे हैं। जैसे इसमें ट्रांसजेंडर में था ना कि आपको, अ, जो गवर्नमेंट है उसको जो भी ट्रांसजेंडर पीपल है उनको हक देना है कि वो टू सेल्फ आइडेंटिफाई, कि वो अपने आप को खुद आइडेंटिफाई करें अपने जेंडर को। तो ये देख लीजिए, थोड़ा सा ना एक डायग्राम है जिससे आपको थोड़ी सी चीज़ें और क्लियर हो जाएंगी। तो ये क्या है, एक्शन हो रहा है, कौन कर रहा है, इंडिविजुअल, किसके क्या हो रहा है, सोशल इंटरेक्शन हो रहा है। अब इस इंटरेक्शन में क्या है, जो भी बोला जा रहा है उसमें कुछ मीनिंग्स हैं, उन मीनिंग्स को इंटरप्रिटेशन करेगा कौन, बोथ एक्टर और जिसके साथ वो एक्ट कर रहा है वो, और फिर इस पूरी कन्वर्सेशन में ये सारा मॉडिफाई और इंटरेक्ट होगा, और फाइनली फिर इसको ना ऐसे एक्चुअली लूप बनेगा, but for the sake of convenience मैंने इसको इस तरीके से बनाया। तो अ, एक ना इसमें कंसेप्ट है, वो आप ज़रूर लिख देना, माइंडिंग का। माइंडिंग का तो माइंडिंग क्या है, ये इनर कन्वर्सेशन है। तो इनर कन्वर्सेशन है, कुछ भी इंटरेक्शन करने से पहले जो इनर कन्वर्सेशन बंदे के दिमाग में चलेगी वो माइंडिंग है। इसमें क्या होता है कि जैसे आप किसी इंटरेक्शन में हो, आप सोचने से बोलने, मतलब बोलने से पहले का जो प्रोसेस है वो माइंडिंग है। जब आप कुछ सोच रहे हो किसी चीज़ के बारे में, जस्ट स्टार्ट किया है, और उस जब एक्चुअली में वो चीज़ की है, तो उन दोनों के बीच में जो गैप होगा वो माइंडिंग है।
रोल टेकिंग। तो रोल टेकिंग में क्या करता है इंडिविजुअल ना, जब भी कुछ एनालाइज करने की कोशिश करता है तो वो अपने आप को महसूस करता है कि जैसे एम्पैथेटिक अप्रोच होती है कि imagine yourself in the shoes of the person who is interacting with you. तो इन सारे कॉन्सेप्ट्स को लेकर जो अभी तक हमने सीखे, मीड ने ना एक concept of I and me दिया है, जिसको हम थोड़ा सा ना अच्छे से समझ लेते हैं ताकि आपको एक कंसेप्ट बन जाए। अब आई क्या है और मी क्या है? आई जो है ना वो एक सेल्फ कंसेप्ट है, जब आप किसी से इंटरेक्शन करेंगे ना तो वो बनेगा। मी क्या है? मी है आपके डिफाइंड रोल। जैसे let us से कि आई तो आपका पर्सनल सेल्फ हो गया ना, कि बिल्कुल ही मतलब आपके अंदरूनी हिस्सा जो बनेगा जब आप इंटरेक्शन करोगे। मी क्या है? जब वही आई सोशल सेटिंग में जाएगा, सोशल सेटिंग में जाके कोई रोल लेगा, रोल लेगा, तो जो ये रोल डिफाइन है ना, ये जो रोल है ये क्या है उस टाइम पे? मी। ठीक है, तो आई एंड मी का कंसेप्ट आपको क्लियर हो गया। अब हम आगे चलते हैं। तो इन जनरल ये सारी इंटरेक्शंस होती कहाँ हैं? मतलब ये सोसाइटी को एज ए कल्चर मान के, और इस कल्चर में ना कुछ अप्रोप्रिएट टाइप्स ऑफ बिहेवियर होगा, जैसे सोशल नॉर्म्स, कस्टम्स जो फिर डिफाइन किए जाएँगे। ठीक है, तो लोग क्या कहेंगे? लोग कहेंगे और करेंगे वही जो उनसे एक्सपेक्टेड होगा। ठीक है, जो उनसे एक्सपेक्टेड होगा। अब फैमिली का जो इम्पोर्टेंस है वो हम निगलेक्ट नहीं कर सकते हैं, ये मीड ने कहा है, क्योंकि जो सोशल रोल्स हैं वो फैमिली अटैच करती है। जैसे आप देखें मदर, ब्रदर, फैमिली, ये। अब हम थोड़े से ना क्रिटिसिज्म्स देख लेते हैं इनके, थोड़े से क्रिटिसिज्म देखेंगे। अब ध्यान से देखो, बहुत ओवर इंडिविजुअलाइज्ड पर्सपेक्टिव है। पावर सोशल का तो कोई इन्होंने रोल दिया ही नहीं है। फिर एक जनरल सोशल सेटिंग को तो अवॉइड ही कर दिया है कि मतलब काफ़ी बार आप कुछ और करना चाहेंगे और आपकी सोसाइटी कुछ और ही बोल रही होगी, पर आप करोगे वही जो सोसाइटी के हिसाब से सही है। स्माइल और इमोशन, ये अब इंडिविजुअल के कंट्रोल में कहाँ है, ये तो सोसाइटी के कंट्रोल में है ना। और स्किडमोर क्या कहते हैं कि ज़रूरी नहीं है लोग हमेशा एक पर्टिकुलर सोशल सेटिंग में वैसे ही एक्ट करें जैसे कि उनको करना चाहिए, मतलब जैसे कि वो खुद के बारे में सोचें। जैसे let us से कि आपको आपका इंडिविजुअल सेल्फ सेल्फिश है, आप पैसे बचाना चाहते हो, पर आप दोस्तों के साथ बाहर जाते हो, पर आप खर्चा कर देते हो, तो एक डिकोटॉमी आ गई ना। तो स्किडमोर यही कहता है कि ज़रूरी नहीं है ये दोनों चीज़ें कंसिस्टेंसी में हो।
अब आ गए लियोन शकलोस्की। तो मीड क्या है, अमेरिकन है, तो इन्होंने क्या कहा है कि बहुत ज़्यादा ग्लोरीफाई किया हुआ है इसने जो टेनेट्स ऑफ लिबर्टी, फ्रीडम और इंडिविजुअलिटी है। और फिर आप अगर एडिशनल डालना चाहें तो मार्क्सिस्ट, फेमिनिस्ट डाल देना, ठीक है। अब देख लेते हैं इसमें हम मेथडोलॉजी क्या यूज़ करते हैं, ठीक है। तो मेथडोलॉजी क्वालिटेटिव होगी जिसमें इंटरव्यू वगैरह करेंगे ना, अनस्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू और ये सब। इसमें दो चीज़ें आप देखोगे, एक तो इंडिविजुअल्स को देखोगे क्योंकि इंटरेक्शन को देखना है, और आप सोशल इंटरेक्शन को देखोगे, तो आपके ये दोनों फोकस होंगे। तो ये कुछ एडिशनल मैंने क्रिटिसिज्म लिख रखे हैं। अगर जैसे आपको थोड़ा सा एडवांस्ड में जाना हो, जैसे कि क्रिटिकली इवेलुएट आ जाए, तो आपको फिर ये चारों चीज़ें आप ऐड कर सकते हो कि एक तो मतलब आप किसी इंटरेक्शन वैक्यूम में थोड़ी होती हैं, मतलब आप एक सोशल सिस्टम लेते हो, उसमें एक्टर्स होते हैं, इंटरेक्शन होती है, फिर कुछ ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं, तो ये वैक्यूम थोड़ी है मतलब कि सिर्फ आप एक दो ये दोनों चीज़ों को देख रहे हो, ये चीज़ें और ये चीज़ें है ना, इंडिविजुअल्स को और सोशल इंटरेक्शन को। और ज़रूरी नहीं है कि मतलब इंडिविजुअली फ्री भी हो, जैसे आप कुछ सोसाइटीज़ का एग्जांपल ले लें, है ना, तो वहाँ पे इंडिविजुअल के ऊपर हमेशा कंस्ट्रेंट्स रहेंगे। फिर ये जो मीनिंग है ना, ये बड़ी एब्स्ट्रैक्ट टर्म है, मतलब इसकी बहुत ही एब्स्ट्रैक्ट टर्म है, मतलब इसको प्रॉपरली एक्सप्लेन ही नहीं किया गया। और अब आप इसको बार बार अगर टेस्ट करें ना, आप रिलायबिलिटी और वैलिडिटी हमेशा इसमें इशू होता है। अब अगर आप एक अच्छा सा कंक्लूजन लिखना हो हमें ना, तो हम क्या करेंगे कि कि डिस्पाइट क्रिटिसिज्म, डिस्पाइट क्रिटिसिज्म कि ये बहुत मैक्रो है, ऐसा ही एक डिस्टिंक्टिव फेस है सोशोलॉजी का, और इसने क्या किया है, इसका यूज़ किया गया है इमोशंस को स्टडी करने के लिए, डेवियंस को, क्रिमिनोलॉजी को, कलेक्टिव बिहेवियर को, सोशल मूवमेंट्स को। तो ये जो भी सोशल एक्शन हो रहे हैं उनके पीछे के मीनिंग्स के अंदर जाता है। तो ये थोड़ी समरी है, ये है वही जो मैंने अभी आपको बताया था, बस उसका थोड़ा सा आप ना मतलब एक बार लेआउट ले लें, तो मैं इसको रोक के थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। सोशल interactionism किस पे डिपेंड करता है? फ्री will pay. Mead ने क्या बोला है? सेल्फ कैसे क्रिएट होगा? इंटरेक्शन से। ब्लूमर क्या कहते हैं कि पीपल कैसे इंटरप्रेट करते हैं सोशल सिचुएशंस को, उस पर। ऑपरेशनलाइजेशन, अब इंटरप्रेटिविज्म अप्रोच के बारे में यहाँ पे दिया गया है। फिर सुसाइड, सुसाइड के बारे में डगलस की एक स्टडी है, उसमें आप मतलब थोड़ा सा इसको मेंशन कर सकते हो। Then Weber है, वर्स्टहीन अप्रोच, रिसर्च मेथडोलॉजी, ये वर्स्टहीन अप्रोच है कि किस तरीके से मीनिंग अटैच होता है, है ना। साइंटिफिक अप्रोच कैसे लगाओगे, फिनोमिनोलॉजी फिर एटकिंसन का आप लिख सकते हो कि सोशल वर्ल्ड जो है वो मीनिंग से कंस्ट्रक्ट होता है, तो ये एटकिंसन का कहना है, इसको आप थोड़ा सा नोट कर लें कि सोशल वर्ल्ड है वो मीनिंग से कंस्ट्रक्ट होता है। तो इनके, इन्होंने, इन्होंने भी सुसाइड की, मतलब आप कभी ये ना सोचे कि सिर्फ मतलब उन्होंने ही मीड, इमाइल डरखाइम ने सुसाइड की स्टडी की है, इन्होंने भी किया है। Then Goffman के बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं। तो ये एक समरी है, थोड़ा सा आप देख लें, जब आपको कुछ अगर चाहिए होगा तो मैं एक टेलीग्राम पे चैनल डाल के जो भी इंटरेस्टेड होंगे उनको उनके साथ ये शेयर कर दूंगा। तो अगला टॉपिक हमारा होगा एथनोमेथोडोलॉजी, तो बने रहिए मेरे साथ।